नमस्कार बच्चों। तो बच्चों, आज हम क्लास फोर्थ हिंदी की एक कविता है आपकी, नाव बनाओ नाव बनाओ, जहाँ पर एक बच्चा अपने दो, अपने घर वालों से, अपने भैया से ज़िद करता है नाव बनाने की। तो I am sure कि आपने कविता पढ़ ली होगी, आपको समझ में आ गई होगी। तो चलिए एक टेस्ट ले लेते हैं आपका। उससे पहले टेस्ट करने का तरीका मैं जल्दी से आपको बता दूँ। सबसे पहले आप क्वेश्चन सुनेंगे, समझेंगे और उसके बाद कमेंट सेक्शन में या फिर अपने पास कोई कॉपी पेंसिल रख लीजिए, आंसर्स लिखते जाइए साथ साथ। फर्स्ट का जो भी है A B C D, second A B C D, इस तरीके से। और लास्ट में वीडियो के आपको सभी क्वेश्चन के आंसर्स बताए जाएंगे, तब आप क्रॉस चेक करेंगे अपने क्वेश्चंस को और देखेंगे आपके कितने मार्क्स आए हैं, और जितने भी मार्क्स होंगे अपने नाम और केवी के साथ आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखेंगे। Okay, so let's begin now, शुरू करते हैं। कोई भी अगर न्यू स्टूडेंट है चैनल पर या फिर किसी भी बच्चे ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे राइट साइड में रेड कलर से लिखा होगा सब्सक्राइब, उसको टैप कर दीजिए। फ़ायदा ये होगा कि कोई भी नेक्स्ट वीडियो आएगी आपकी तो आपको पता लग जाएगा। ओके, तो पहला प्रश्न है आपका, भैया ने नाव ना बनाने के लिए क्या बहाना बनाया? बच्चे को लगता है कि भैया बहाना बना रहे हैं, जो उन्होंने एक्सक्यूज़ दिया था, तो वो क्या था? मुझे स्कूल का काम है, नाव बनाना मेरे बस की बात नहीं है, मुझे नाव बनानी नहीं आती। तो बताइए कि भैया ने क्या बहाना बनाया था जब बच्चा जिद कर रहा था नाव बनाने की। बच्चों को शौक होता है, लेकिन जैसे आप जानते हैं बड़े लोग जो है उनको ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होता इन सब कामों में, उनके पास और भी बहुत काम है, तो कई बार वो कुछ बहाने बनाकर बच्चों को टाल देते हैं। तो भैया ने क्या बहाना बनाया था कि मुझे स्कूल का काम है, नाव मेरे बनाने मेरे बस की बात नहीं है, या फिर मुझे नाव बनानी नहीं आती। ओके, अगला प्रश्न है, कौन बूंदों और लहरों से लड़ते हुए आगे बढ़ रही है? आपके ऑप्शन है ए बिजली, बी हवा या फिर सी नाव। बूंदों से लड़ते हुए, लहरों से लड़ते हुए आगे बढ़ती जा रही है। लिख लीजिए आंसर्स अपने, आंसर टू जो भी आपको लगता है कहीं पर लिख लीजिए, जिससे कि लास्ट में जब आपको आंसर्स बताए जाए तो क्रॉस चेक हो जाए कि आपका आंसर सही है या फिर नहीं, कितने अच्छे से आपको चैप्टर ये समझ में आया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किसकी गुल्लक भारी है? आपके ऑप्शंस हैं बच्चे की, भैया की या फिर बारिश की। जब आ, सामान लाने के लिए बोला जाता है बच्चे को मार्केट से, तो वो कहता है कि हाँ, मेरी गुल्लक तो हल्की है, आप अपनी टटोलो, है ना। तो किसकी गुल्लक के लिए कहता है, बच्चा खुद की, भैया की या फिर बारिश की? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सात समुंदर भरकर कौन लाया है? आपके ऑप्शन हैं भैया सात समुंदर भर के ले आए हैं, नाव या फिर बादल। सात समुंदर आप जानते हैं, सेवन जो आपके ओशियंस हैं उनकी बात हो रही है। I am sure नाम आपको पता होंगे उनके, पांच है वैसे बेसिकली, बट स्टिल खैर सात समुंदर बोला जाता है हिंदी में, जब भी आपने कहीं गानों में भी सुना होगा सात समुंदर पार एंड ऑल। तो सात समुंदर भरकर भैया लाए हैं, नाव लाई है या फिर बादल लाया है?
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किसकी गुल्लक हल्की है? भारी तो का तो क्वेश्चन हो चुका, हल्की किसकी है? भैया की, बच्चे की या फिर कवि की? कवि होता है जो आपकी कविता लिखता है, राइटर जो होता है। ओके, अगला प्रश्न है, नाव तैरा मुझको हर्षाओ, ये शब्द इस्तेमाल हुआ है इसमें हर्षाना, तो हर्षानी का क्या अर्थ है? बारिश, हंसना, खुश करना। हर्ष, नाव तैरा मुझको, नाव के तैरा के मुझे हर्षाओ, तो हर्षाओ का क्या मतलब है? बारिश करो, हंसाओ या फिर खुश करो। ओके, अगला प्रश्न है, कविता के कवि का नाम हमेशा मैं पूछती हूँ, मैं चाहती हूँ कि जितनी भी कविताएँ आपकी एनसीईआरटी में उनके कवियों के नाम एटलीस्ट आपको याद हो जाए। आपके ऑप्शन हैं मैथिली शरण गुप्त, भारतेंदु हरिश्चंद्र या फिर हरिकृष्ण दास गुप्त। आपकी जहाँ पे पोएम खत्म होती है उसके लास्ट में हमेशा कवि का नाम दिया रहता है, या फिर कई बार चैप्टर्स के लास्ट में आपको राइटर के नाम भी दिए रहते हैं, लेखक के नाम दिए होते हैं, तो उनको आप ज़रूर पढ़ें। मैथिली शरण गुप्त ने लिखी है ये कविता नाव बनाओ, भारतेंदु हरिश्चंद्र या फिर हरिकृष्ण दास गुप्त। ओके, आंसर कर दिया होगा आपने। अगला प्रश्न है, गुल्लक भारी अपनी खोलो, वाक्य में क्रिया शब्द क्या है? क्रिया आप जानते हैं ऐसे शब्द होते हैं जिन शब्द से पता लगता है कि क्या काम हो रहा है, जैसे चलना, घूमना, बैठना, उड़ना। तो इसमें कौन सा शब्द है जिससे जो काम वाला शब्द है आपका? गुल्लक, खोलो या फिर भारी। इन तीनों में मैं बता दूं आपको। चलिए आप मुझे ये कमेंट सेक्शन में बताइए, जो तीन वर्ड्स यहाँ पर आपको बताए हुए हैं इनमें से एक तो आपकी संज्ञा है, एक क्रिया हो ही गई, क्रिया तो आप आंसर करेंगे ही, और तीसरी जो है, तीसरी आपकी आपका विशेषण है। तो कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कौन सी संज्ञा है, कौन सी क्रिया है, कौन सा विशेषण है। ओके ओके, अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य एक महान सम्राट थे, वाक्य में विशेषण शब्द क्या है? विशेषण शब्द आपके वो होते हैं जो किसी की विशेषता बताते हैं कि आदमी, वस्तु कोई भी कैसी है उसके बारे में बताया जाए। चंद्रगुप्त मौर्य महान सम्राट से सम्राट एक विशेषण है, चंद्रगुप्त मौर्य विशेषण है या फिर महान विशेषण है। आगे आते हैं, अकबर एक मुगल बादशाह थे, उन्होंने भारत में अनेक ऐतिहासिक चीजें बनवाई। अकबर के बारे में आपको पता होगा, मुगल, मुगल जो है बाबर से शुरू हुए थे, बाबर, हुमायूं, अकबर, देन शाहजहां, जहांगीर और बहुत सारे लोग आए बीच में। तो अकबर जो थे उन्होंने भारत में अनेक ऐतिहासिक चीज़ें बनवाई, जैसे आप आगरा का किला वगैरह देखते हैं। तो इस वाक्य में खैर आपको तो सर्वनाम बताना है, हम हिंदी पढ़ रहे हैं। सर्वनाम होते हैं वो शब्द जो संज्ञा के बदले इस्तेमाल होते हैं। ओके, उन्होंने, अकबर, भारत, कौन सा इनमें से एक संज्ञा शब्द है?
अगला प्रश्न है, प्र उपसर्ग लगाकर नए शब्द बनाइए। तो इसका आंसर मैं आपको अभी दे दूँगी because last में आपको सिर्फ जो आपके ऑप्शनल क्वेश्चंस हैं उन्हीं के ही आंसर्स मिलेंगे। प्र क्या होता है, देखिए शब्द है आपका क्रिया, हिंदी में उपसर्ग या प्रत्यय लगाकर आप नए शब्द बना सकते हैं। उपसर्ग वो होते हैं जो किसी शब्द के आगे लगते हैं और नया शब्द बनाते हैं। जैसे अगर मैं प्रक्रिया में लगाती हूँ तो आपका बन जाएगा प्रक्रिया, प्रक्रिया, प्रोसेस जिसे आप बोलते हैं। ओके, सो हार में प्र उपसर्ग लगाइए, भात में प्र उपसर्ग लगाइए और इन दोनों के आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में करिए, कॉपी में नहीं लिखेंगे, कमेंट सेक्शन में बताएँगे क्या नया शब्द बनेगा। और अभी अभी मैं क्रॉस चेक भी करा दूँगी आपका। चलिए उत्तर दे दिया होगा आपने। देखिए हार का होगा प्रहार और भात का होगा प्रभात। प्रहार करना, किसी पर अटैक करना, प्रभार, प्रभात, सॉरी प्रभात सुबह के समय को बोलते हैं। तो ये दो शब्द है, प्रक्रिया मतलब प्रोसेस होता है। ओके, सो प्रहार प्रभात अगर आपने लिखा है आपके आंसर सही है, आप अपने आप को वन मार्क दे सकते हैं वहां पर। अगला प्रश्न है, इंद्रधनुष में कौन सा रंग नहीं होता है? इंद्रधनुष के रंग में आपको जीके की क्विज में कई बार लर्न करा चुकी हूँ और एक तरीका भी बता चुकी हूँ इंद्रधनुष के कलर्स को लर्न करने का, वो है हमारा विबग्योर। ये कलर्स होते हैं हमारे इंद्रधनुष में, violet, indigo, B for blue, G for green, Y for yellow, O for orange और are for red, और इसी क्रम में होते हैं ये बिल्कुल। तो बताइए कि इनमें से कौन सा रंग इंद्रधनुष का नहीं है? आपके ऑप्शंस हैं नीला, काला, पीला। नीला ब्लू, काला ब्लैक, पीला येलो। इंद्रधनुष क्योंकि बारिश के बाद आता है इसीलिए इसका एक क्वेश्चन डाल दिया गया है। ये देखिए, ये हमारा इंद्रधनुष है, जैसे मैंने बताया था, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. Okay, so ये आपके आंसर्स हैं। अब ज़रा जहाँ पर आपने आंसर्स लिखे हैं उसको क्रॉस चेक कर लीजिए। पहले का आंसर है B, second C, third B, fourth C, fifth B, sixth B. कुछ क्वेश्चन एक जो थे, जो एक दो जो आपके उपसर्ग वगैरह के थे उनके आंसर्स मैं वहीं पर आपको बता चुकी हूँ। खैर, seventh C, eighth B, ninth C, tenth A, eleventh का आंसर मैंने तभी बता दिया था, आपने अगर उपसर्ग सही लगाया है तो ट्वेल्थ बी। ये आपके क्वेश्चन के आंसर्स हैं। अब आप क्या करेंगे, if you, अगर आपको लगता है कि आपने कुछ नया सीखा है आज, तो सबसे पहले तो वीडियो के नीचे थंब प्रेस कर दीजिए, लाइक का बटन।
और सेकेंडली जो जितने भी आपके मार्क्स आए हैं अपने नाम और अपने केवी के नाम के साथ या फिर जो भी आपका स्कूल है उसके साथ नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, बाकी बच्चे भी देखें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, वो भी इस क्विज़ को अटेम्प्ट करेंगे, वो भी अपने मार्क्स लिखेंगे, थोड़ा कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट बना रहेगा। स्कूल अब आप जा नहीं रहे हैं, घर में थोड़ा पढ़ाई के लिए मोटिवेशन भी चाहिए आपको, सो ये एक अच्छा तरीका है। ओके, सो दैट्स ऑल। चलिए, thank you so much for watching.